हेलो दोस्तों, आज हम डिस्कस करने वाले हैं The Rainbow, जो कि लिखा गया है D. H. Lawrence के द्वारा। तो चलिए इसके कैरेक्टर्स के बारे में जान लेते हैं। पहले कैरेक्टर हैं टॉम ब्रैंगवेन। यह यंगर सन है ब्रैंगवेन फैमिली के, जो कि अपने पिता के डेथ के बाद अपने फैमिली फॉर्म को टेक ओवर करते हैं। नेक्स्ट है लिडिया लेंस्की। वैसे तो यह पोलैंड की है और लेकिन यह भी इंग्लैंड में है। इसके पहले दो बच्चे मर चुके हैं और इंग्लैंड में कि इसका एक हस्बैंड भी आकर इसके हस्बैंड की भी डेथ हो चुकी है। टॉम ब्रैंगवेन इससे इसके साथ प्यार करता है और शादी कर लेता है लिडिया लेंस्की से। एना ब्रैंगवेन यह लिडिया की बेटी है जो कि उसके पहले हस्बैंड से है, लेकिन उसका जो पालन पोषण होता है वो इंग्लैंड में ही होता है। और एन का वो है जो काफ़ी क्लोज बॉन्ड हो जाता है अपने स्टेप फादर टॉम के साथ। नेक्स्ट है विल ब्रैंगवेन। यह टॉम ब्रैंगवेन के भाई का बेटा है जो कि शादी करता है एना ब्रैंगवेन से। एना ब्रैंगवेन जो है वो टॉम ब्रैंगवेन के मर्जी के खिलाफ जाकर के शादी करती है विल ब्रैंगवेन से। फाइनली टॉम जो है वो कन्विंस हो जाता है और वह इन दोनों को मास फॉर्म में ही जगह दे देता है कि रहने के लिए। नेक्स्ट है उर्सुला ब्रैंगवेन। यह एल्डेस्ट चाइल्ड है एना और विल की, विल ब्रैंगवेन की। उर्सुला ब्रैंगवेन के heterosexual and homosexual both type के अफेयर्स होते हैं। नेक्स्ट है एंटोन स्क्रिबेंस्की। यह उर्सुला से प्यार करता है, लेकिन एंटोन जो है वो बीच में ही छोड़ करके वार में चला जाता है साउथ अफ्रीका। नेक्स्ट है विनीफ्रेड इंगर। यह स्कूल मिस्ट्रेस है उर्सुला की और इसका उर्सुला के साथ होमोसेक्सुअल रिलेशन भी होता है, लेकिन बाद में उर्सुला इसे अपने अंकल टॉम के साथ इसकी शादी करवा देती है और टॉम ब्रैंगवेन जूनियर इसी के साथ शादी हो जाती है विनीफ्रेड इंगर की। नेक्स्ट है गुडरून ब्रैंगवेन। यह सेकेंड डॉटर है एना ब्रैंगवेन की और विल ब्रैंगवेन का, और यह आर्ट स्कूल अटेंड करती है। आइए जानते हैं प्ले के कुछ history and background. First published in 1915, यह पहली बार 1915 में पब्लिश हुआ। It follows three generation of the Brangwen family in Nottinghamshire, England during the second industrial revolution. यह नोवेल जो है वो ब्रैंगवेन फैमिली के तीन जनरेशन को फॉलो करता है जो कि नॉटिंघमशायर इंग्लैंड में रहते हैं सेकेंड इंडस्ट्रियल रिवोल्यूशन के दौरान।
द्वितीय औद्योगिक क्रांति के दौरान। The novel covers approximately 65 years in the Brangwens agriculture dynasty and explores how each generation changes in the face of modernity and industrial progress. यह नोवेल जो है वो अप्रॉक्सीमेटली 65 इयर्स कवर करता है ब्रैंगवेंस फैमिली का, और यह एक्सप्लोर करता है कि कैसे जो प्रत्येक जनरेशन है वो चेंज करता है in the face of modernity और इंडस्ट्रियल प्रोग्रेस के कारण। It focuses on individuals' struggle to growth and fulfillment within the confining structures of English social life. यह इंडिविजुअल स्ट्रगल के भी पर भी फोकस करता है कि कैसे वो ग्रो करते हैं और फुलफिल करते हैं इंग्लिश सोशल लाइफ के कन्फाइनिंग स्ट्रक्चर में। The novel's depiction of sexual desire and its role in the protagonist's relationship and spiritual lives led to The Rainbow being the center of an obscenity trial a few months after its publication. Novel में जो सेक्सुअल डिजायर का जो डिपिक्शन है और इसका जो रोल है एक प्रोटैगनिस्ट में के रिलेशनशिप में, उनके रिलेशनशिप में और उनके स्पिरिचुअल लाइफ में, इसके कारण इस नोवेल को ऑब्सेनिटी ट्रायल का सामना करना पड़ा इसके पब्लिकेशन के कुछ ही दिनों में। Over 1000 copies of the novel were seized and burned and it was un- unavailable in England for a decade. इसके करीब 1000 कॉपी जो थे वो सीज कर लिए गए और उन्हें जला दिया गया और लगभग एक डिकेड तक, एक दशक तक ये इंग्लैंड में अनअवेलेबल थे। Lawrence said, Work is produced by passion with me like kisses. The Rainbow explores coming of age, the shift from agriculture to industrial economy, religion and family relationship, particularly marriage, through the changing attitude of three generations. यह mainly coming of age novel दिखाता है इसको, और जो शिफ्ट है एग्रीकल्चर से इंडस्ट्रियल इकोनॉमी में और रिलीजन और जो फैमिली रिलेशनशिप पे क्या इसका इफेक्ट पड़ता है इसके बारे में। पार्टिकुलरली ये मैरिज के बारे में बताता है कि थ्री जनरेशन जो है उनमें कैसे उनका जो एटीट्यूड वो चेंज होता है तीनों जनरेशन का मैरिज के रिगार्डिंग। तीनों जनरेशन मैरिज को अलग-अलग पॉइंट ऑफ व्यू से देखते हैं। D H Lawrence originally conceived of The Rainbow and its 1920 sequel Women in Love as one long, longer novel. D H Lawrence ने मेनली जो The Rainbow है और इसका जो सीक्वल है वुमेन इन लव है, ये दोनों को एक लॉन्गर नॉवेल में लिखना चाहता था। Ursula Brangwen's quest for personal and spiritual fulfillment continues in Women in Love, in which she is also a protagonist. Ursula Brangwen है, उसका जो क्वेस्ट है पर्सनल और स्पिरिचुअल फुलफिलमेंट का, वो कंटिन्यू होता है इसका next novel Women in Love में, जो कि 1920 में पब्लिश हुआ था, जिसमें कि वो प्रोटैगनिस्ट भी है।
Plot summary, first section. The novel begins on Brangwen's Marsh farm and first follows Tom, Tom Brangwen's young adulthood and his marriage to Lydia Lensky. यह नोवेल जो है वो ब्रैंगवेन के मास फार्म में स्टार्ट होता है और पहले फॉलो करता है टॉम ब्रैंगवेन को, जो कि अपने यंग एडल्ट एडल्टहुड में है और इनके पिता की मृत्यु के बाद सारा कुछ इन्होंने इनहेरिट कर लिया है और इन्होंने शादी किया है लिडिया लेंस्की से। Lydia is a Polish refugee who has already buried two children and a husband. Lydia जो है वह एक पॉलिश रिफ्यूजी है जिसके कि दो बच्चे और उन, उसके हस्बैंड के डेथ हो चुकी है। The marriage between Tom and Lydia is marked by the feeling that they were so foreign to each other. Lydia और टॉम की जो मैरिज है, शादी है, वो इस फीलिंग से मार्क्ड है कि वो लोग एक दूसरे के प्रति काफ़ी फॉरेन है, मीन्स अपरिचित हैं। As Tom struggles to make sense of the life that Lydia lived before immigrating to England. She is sexually attracted to Tom but fears becoming subservient to another husband. Lydia जो है वो सेक्सुअली अट्रैक्टेड है टॉम के प्रति, लेकिन उसे डर है कि दूसरे हस्बैंड के साथ फिर से उसकी आज़ादी जो है वो छीन जाएगी। Their cultural differences and Tom's insecurities make their marriage difficult at times. उनके जो कल्चरल डिफरेंसेस हैं और टॉम जो कि काफ़ी इनसिक्योर है, वो एक टाइम पे मैरिज काफ़ी जो उनकी जो शादी है वो काफ़ी डिफ़िकल्ट हो गई थी। And the distance between them leads Tom to develop a close bond with Anna. और उन दोनों के बीच जो दूरियां आ गई थी उसने टॉम को लीड किया ताकि वो एक क्लोज बॉन्ड डेवलप कर सके एना के साथ। The daughter she had from her previous marriage, Anna जो कि लिडिया की बेटी है उसके पहले हस्बैंड से ही, उसकी पहली शादी से। He relies on the child to build up his self confidence which is boosted when she grows to regard him as a father. वो अपना सेल्फ कॉन्फिडेंस को बिल्ड अप करने के लिए उस एना पे रिलाई करता है और उसका सेल्फ कॉन्फिडेंस काफ़ी बूस्ट हो जाता है जब वो ग्रो करती है उसको अपने पिता की तरह मानते हुए। Tom struggles with alcohol use and with feeling of purposelessness, and Lydia becomes increasingly indifferent to him when she is pregnant with their first child. Tom जो है वो स्ट्रगल कर रहा है अपने वो, क्योंकि वो काफ़ी अल्कोहल यूज़ करता है और वो अपने लाइफ में काफ़ी पर्पसलेसनेस फील कर रहा है कि उसकी ज़िंदगी का अब कोई मकसद नहीं रह गया।
लिडिया जो कि अब प्रेग्नेंट है उसके पहले बच्चे से, वो अब काफ़ी इंडिफरेंट है टॉम के प्रति। After a heated argument, Tom and Lydia realize they are each neglectful of other and this leads to their reconciliation. Tom और लिडिया जो है वो ये रियलाइज़ करते हैं कि वो एक दूसरे के प्रति काफ़ी नेग्लेक्टफुल हैं और उनका जो यही रियलाइजेशन है वह उन दोनों के रिकॉन्सिलेशन का कारण बनता है और वो दोनों फिर से एक हो जाते हैं। वे while much of the start of the novel is dedicated to depicting the anger shared between Tom and Lydia, they proceed to have two of their own children, Tom and Fred. Novel के स्टार्ट का काफ़ी पार्ट जो है वो डेडिकेटेड है इन टॉम और लिडिया के बीच जो डिस्प्यूट है, जो एंगर है, इसको डिपिक्ट करने में। और लास्ट में टॉम और लिडिया के दो बच्चे होते हैं जिनका कि नाम है Tom, junior Tom and Fred. Second section. It follows Anna Brangwen as she comes of age, attends school and marries Will Brangwen, her step cousin. ये सेकंड पार्ट जो है, सेकंड सेक्शन, ये फॉलो करता है एना ब्रैंगवेन को, जो कि लिडिया की बेटी है, उसके फर्स्ट हस्बैंड से और उसके पहले मैरिज से। वह बड़ी हो चुकी है, वह स्कूल अटेंड करती है और लास्ट में वो शादी करती है विल ब्रैंगवेन से, जो कि उसका स्टेप कजन है। Anna begins attending school but struggles to form close friendship with her peers. Anna जो है वो स्कूल जाना शुरू करती है बट वो अपने पीयर्स, अपने साथी समूह के साथ वो क्लोज फ्रेंडशिप नहीं बना पाती है। इसके लिए वो काफ़ी संघर्ष करती है उनको दोस्त बनाने के लिए। She is described as being a fiercely indifferent, independent and hearty young girl who adores her stepfather and feels distant from her mother. वो एना जो है एज ए यंग गर्ल वो अपने अपने फादर को, स्टेप फादर को काफ़ी एडोर करती है और अपनी माँ से काफ़ी डिस्टेंट डिस्टेंट फील करती है। She also begins to question organized religion. वह ऑर्गेनाइज रिलीजन को क्वेश्चन करती है। As Anna ages she remains headstrong and solitary until she meets William. Anna जैसे जैसे बड़ी होती है वो काफ़ी हेड स्ट्रॉन्ग भी है और सोलिटरी रहती है जब तक कि वो विलियम से नहीं मिलती है। विलियम जो कि नेफ्यू है टॉम का, the nephew of Tom. She feels very attracted to him and they begin seeing each other secretly. वो एना जो है वो काफ़ी अट्रैक्टेड फील करती है उसके प्रति, टॉम के प्रति, और वे एक दूसरे को सीक्रेटली देखते हैं। Will is a talented craftsman who gives a butter stamp with a phoenix on it. Will जो है वो एक टैलेंटेड क्राफ्टमैन है जो कि एना को देता है एक बटर स्टैम्प जिसमें कि एक फोनिक्स है।
When the two decides to marry, her parents object and Anna wounds Tom by yelling that he isn't her real father. जब ये विल और एना जो शादी करने के लिए तैयार होते हैं, ये डिसाइड करते हैं, तो उनके पेरेंट जो हैं वो ऑब्जेक्ट करते हैं। एना है वो टॉम को काफ़ी दुख पहुंचाती है जब वो उसे कहती है कि वो उसके असली पिता नहीं है। Despite Tom's disapproval, the two begins a courtship and marry in a big ceremony at the Brangwens farm. Tom के डिसअप्रूवल के बावजूद वो दोनों कर्टशिप करते हैं और शादी करते हैं एक बड़े सेरेमनी में ब्रैंगवेन फार्म में। Tom relents and offers them shares in the farm and his relationship with Anna mends. Tom जो है वो उसे माफ़ कर देता है और उन लोगों को ऑफर करता है एक शेयर अपने फार्म में, और उसका जो रिलेशनशिप है वो एना के साथ फिर से ठीक हो जाता है। Although Will and Anna shares a idyllic honeymoon in their cottage, their relationship quickly sours and soon they are fighting like Tom and Lydia before them. हालांकि जो है वो विल और एना जो हैं वो अपना हनीमून जो है एक शांत और सुंदर जगह पे अपने कॉटेज में मनाते हैं, लेकिन उनका रिलेशनशिप है वो जल्दी ही काफ़ी सॉवर हो जाता है, काफ़ी उसमें कटुता आ जाती है और वो लोग जल्दी ही एक दूसरे के प्रति लड़ने लगते हैं एक दूसरे के साथ, टॉम एंड लिडिया की तरह। Will is religious but Anna is not and she regularly question his beliefs. Will जो है वो काफ़ी रिलीजियस है जबकि एना रिलीजन को, ऑर्गेनाइज रिलीजन को क्वेश्चन करती है, जिसके चलते वह हमेशा विल से क्वेश्चन करते रहती है उसके बिलीफ के बारे में। Their arguments lead him to burn the Adam and Eve wood carving that he has worked on diligently over a long period of time. वो दोनों के बहस के कारण विल जो होता है गुस्सा हो जाता है और एडम और एडम एंड ईव का जो उसने वुड कार्विंग काफ़ी मेहनत से बनाया था, काफ़ी लंबे समय में उसमें काम करके वो उसे जला देता है। The marriage has periods of the tenderness interspersed with stages in which Anna longs for him to leave her alone and he struggles with dark moods. उनकी शादी में उनके कोमलता की अवधि के साथ साथ ऐसे कई स्टेप भी आते हैं जिसमें एना चाहती है कि वह उसे अकेला छोड़ दे और वह अपने डार्क मूड से स्ट्रगल करता है। When Anna realizes she is pregnant, she is uncertain whether he will be happy to hear the news. जब एना यह रियलाइज़ करती है कि वह प्रेग्नेंट है तो अनसर्टेन है कि क्या वह जो विल है वो इस न्यूज़ को सुन करके खुश होगा या नहीं। They have an intense argument when he finds her dancing naked during a pregnancy. उन दोनों के बीच एक इंटेंस आर्गूमेंट होता है जबकि विल पाता है कि एना जो है वो नेकेडली डांस कर रही है अपने प्रेगनेंसी के दौरान। Will considers leaving her but decides he loves her too much to go away. Will जो है सोचता है कि वह उसे छोड़कर चला जाए, लेकिन वह डिसाइड करता है कि वह उसे बहुत ज़्यादा प्यार करता है और वह उसे छोड़कर नहीं जा सकता। He eventually attempts to be unfaithful to his wife but the other women rejects him. वह अटेम्प्ट भी करता है कि वह अपने वाइफ के साथ अनफेथफुल हो, लेकिन जो दूसरों के पास जहाँ वह जाता है तो दूसरी वुमेन उसे रिजेक्ट कर देती हैं। When he returns home his wife senses a change in him. जब वो फिर से रिटर्न होम आता है तो एना जो है वह उसमें चेंज सेंस करती है कि उसमें कुछ बदलाव आया है। And they experience a new passion, और वो एक नया पैशन एक्सपीरियंस करते हैं। Will forms a close bond with their eldest daughter Ursula after Anna becomes consumed with the responsibilities of taking care of their second child, who is conceived before Ursula is 10 months old. जो विल जो है वो अपना एक क्लोज बॉन्ड फॉर्म करता है अपनी बड़ी बेटी उर्सुला के साथ, जब जो एना जो है वो बिजी हो जाती है रिस्पॉन्सिबिलिटीज़ में अपने दूसरे बच्चे के, और जो उनका दूसरा बच्चा है वो उर्सुला के टेन मंथ्स होने के बिफोर ही हो जाता है conceive. His relationship with the child cycle through periods when Will dotes on her and times when he rejects her. Ursula के साथ विल का जो रिश्ता है वो ऐसे दौर से गुजरता है जब विल उससे प्यार करता है, और एक ऐसा भी फेज आता है जब वह उसे स्वीकार भी कर देता है। Their bond fractures permanently when Will punishes Ursula by striking her in the face with a dusting cloth. जो उर्सुला का जो उर्सुला का बॉन्ड है विल के साथ वो परमानेंटली फ्रैक्चर कर जाता है जब विल गुस्से में आकर के पनिश करता है उर्सुला को डस्टिंग क्लॉथ को उसके फेस पे फेंक करके। Anna embraces motherhood, finding bliss in the birth of her child, children, and Ursula grows to despise her for not seeking independence. Anna जो है वो मदरहुड में अपना आनंद ढूंढती है और उर्सुला जो है उससे स्वतंत्रता न चाहने के कारण उसे घृणा करने लगती है। Will and Anna eventually settle into a more peaceful marriage. Will और एना जो है वो फाइनली जो है वो मोर पीसफुल मैरिज में सेटल कर जाते हैं। Third section, Ursula becomes the protagonist of the third and final generation depicted in the novel. Ursula जो है वो थर्ड सेक्शन में मेन प्रोटैगनिस्ट बन जाती है और ये फाइनल जनरेशन है थर्ड जनरेशन जो कि इस नोवेल में डिपिक्ट किया गया है। The final section of the novel follows Ursula Brangwen's late teenage years and early twenties when she meets and Anton Skrebensky and falls in love.
जो फाइनल सेक्शन है ये नोवेल का, वो डील करता है उर्सुला ब्रैंगवेन के साथ उसके लेट टीनेज से अर्ली ट्वेंटीज़ तक, जब वो मिलती है एंटोन स्क्रेनबेंस्की से और उसके साथ प्यार में पड़ जाती है। Yet Ursula is in some ways quite different from her forebears. और उर्सुला जो है वो कुछ वेज में डिफरेंट है अपने फोर बियर्स से। She is a distinctly modern woman who desires to take her place in the world. वो एक मॉडर्न वुमेन है जो कि इच्छा रखती है to take her place in the world, अपने वर्ल्ड में अपना एक स्थान रखने का, ढूँढने का। Ursula longs for an independent life and fears the domesticity that her mother's embraces. Ursula जो है वह एक स्वतंत्र जीवन की चाहत रखती है और उस घरेलू व्यवहार से, डोमेस्टिसिटी से डरती है जिसे उसकी माँ बंधी हुई थी। She begins spending time with Anton and feels an intense passion for him. वह एंटन के साथ टाइम स्पेंड करती है और उसके, उसके प्रति एक इंटेंस पैशन फील करती है, महसूस करती है। However, her desire for him fades as he leaves to fight in the Boer War. हालाँकि उसका जो डिज़ायर है उसके साथ रहने का, उसके प्रति जो पैशन है वो उसका ख़त्म हो जाता है, फेड हो जाता है जब एंटन जो है वो उसको छोड़ करके चला जाता है बोअर वार में युद्ध करने के लिए। Ursula admires her teacher Winifred Inger who initiates a sexual relationship with her. Ursula admire करती है, प्रशंसा करती है अपने टीचर की, अपने मिस्ट्रेस की, जिसका कि नाम विनफ्रेड इंगर है, जो कि इनिशिएट करती है एक सेक्सुअल रिलेशनशिप उर्सुला और अपने बीच, विनिफ्रेड के बीच। When Ursula's passion for her begins to wane, she arranges for Winifred to meet the Uncle Tom and they become engaged as Ursula hoped. जब उर्सुला का जो पैशन है वो उसके प्रति कम हो जाता है तो वह एक मीटिंग फिक्स करवा देती है विनिफ्रेड का अपने अंकल टॉम के साथ और वो दोनों एंगेज हो जाते हैं जैसा कि टॉम ने आशा किया था। When Ursula becomes a teacher, she continues to strengthen her sense of self, attending suffragette events with a friend. Ursula जब टीचर बन जाती है तो वह अपने एक दोस्त के साथ सफरेज मूवमेंट, जिसे कि मताधिकार अभियान कहते हैं या कार्यक्रम कहते हैं, उसमें भाग लेकर के अपनी आत्मभावना को मजबूत बनाती है।
She is the first Brangwen woman to find work outside of the home. She participates in the suffragette movement and who she has a lesbian relationship with one of her teachers. वह जो है वो पहली ब्रैंगवेन वीमेन थी जिसे कि घर से बाहर काम करने का अवसर मिला, मौका मिला। वह पार्टिसिपेट करती है सफ्रेगेट मूवमेंट में भी, मतलब मताधिकार आंदोलन में, और उसका लेस्बियन रिलेशनशिप भी रहा अपने एक टीचर के साथ। She eventually pursues a college degree but Anton returns during her third year of college. वह कॉलेज डिग्री भी परसू करती है, लेकिन जब वह अपने थर्ड ईयर में होती है तब एंटन वापस आ जाता है। He is set to begin a six month deployment in India and wants her to go with him. Anton को जो है वो छः मंथ के लिए डिप्लॉयमेंट उसका हो रहा है इंडिया में, और वह चाहता है कि जो उर्सुला है वो भी उसके साथ जाए। They resume their relationship. He ask her to marry him and she travels to France with him following her exams when she returns. वे अपने रिलेशनशिप को रिज्यूम करते हैं। वह उसे शादी करने के लिए भी कहता है और वह उसके साथ ट्रैवल करती है फ्रांस, और वह जब वापस आती है तो अपने एग्ज़ाम में वह फेल कर जाती है। Ursula breaks her engagement longing to remain free. Ursula जो है अपना इंगेजमेंट ब्रेक कर देती है, तोड़ देती है, क्योंकि ताकि वह हमेशा फ्री रह सके। Unknown to her, Anton quickly marries someone else prior to leaving for India. उसकी जानकारी के बिना, मतलब उसे यह पता भी नहीं चलता है, और एंटोन जो है वो तुरंत ही शादी कर लेता है दूसरे से अपने इंडिया जाने से पहले। Ursula begins to fear she might be pregnant and returns to her family's home. Ursula को यह डर हो जाता है कि वह एक वह प्रेग्नेंट है, वह और वह वापस आ जाती है अपने फैमिली होम में। She writes to Anton with the news. वह इस खबर को लिखती है एंटोन के एंटोन को। After being bedridden for several weeks following a fall and an illness and learning in this period that Anton is married and she is not pregnant, Ursula sees a rainbow outside and feels hopeful for her future. Ursula जो है वो गिरने और बीमारी के कारण कई सप्ताह तक अपने बिस्तर में पड़ी रहती है, बेड रिडन रहती है, और वह इस पीरियड में लर्न करती है, उसको पता चलता है कि एंटोन जो है उसकी शादी हो गई है और वह जो है वह प्रेग्नेंट नहीं है। उर्सुला जब बाहर आती है तो अपनी खिड़की से एक Rainbow देखती है। उर्सुला अपनी खिड़की से एक Rainbow देखती है और वह होपफुल होती है अपने फ्यूचर के प्रति। वह आशा करती है कि उसका जो फ्यूचर है, भविष्य है, वो काफ़ी बढ़िया होगा। अब Many of the themes and characters in The Rainbow are developed further in the sequel to the novel Women in Love, which was published in 1920. जो कई सारे जो थीम हैं इस नोवेल के और कैरेक्टर्स जो हैं The Rainbow के, इस नोवेल के, वो डेवलप होते हैं आगे जा कर के इसके सीक्वल में, जिसका कि नाम है वीमेन इन लव, जो पब्लिश हुआ था 1920 में। Thank you.